है कंजम्पशन का जो न्यूमेरिकल आता है, जो कि यूनिट में आता है Aggregate Demand और Aggregate Supply वाले में, और इसका हम न्यूमेरिकल करना सीखेंगे और सारी बेसिक चीज़ें सीखेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि साइकोलॉजिकल लॉ ऑफ कंजम्पशन क्या होता है। लॉ ऑफ कंजम्पशन, तो देखो साइकोलॉजिकल लॉ ऑफ कंजम्पशन होता है जब इंसान की एक इनकम बढ़ती है तो उसका कंजम्पशन बढ़ता है। ये मतलब जैसे जैसे इनकम बढ़ती है व्यक्ति की, उसके कंजम्पशन बढ़ता चला जाता है, लेकिन जितनी इनकम बढ़ती है उतना कंजम्पशन नहीं बढ़ता, कंजम्पशन उससे कम बढ़ता है। और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इनकम दो भागों में डिवाइड होती है, कंजम्पशन और सेविंग। क्योंकि हम कुछ खाते हैं, मान लो हमारी इनकम अगर सौ रुपये बढ़ी तो हम उस कुछ पार्ट खाएँगे और कुछ पार्ट सेव कर लेंगे, तो इसलिए हमारी इनकम के बढ़ने पर जो कंजम्पशन बढ़ता है वो उतना नहीं बढ़ता जितनी इनकम बढ़ती है। इसी को साइकोलॉजिकल लॉ ऑफ कंजम्पशन कहते हैं। फॉर एग्जांपल, हमारी इनकम सौ रुपये बढ़ने से हमारी जो कंजम्पशन है वो, मान लो हमारी इनकम जो सौ रुपये बढ़ी तो हमने सेवेंटी रुपीज़ खा लिए और थर्टी रुपीज़ बचा लिए, सेव कर लिए, तो हमने सेवेंटी रुपीज़ खाए। अगर सौ रुपये हमारी इनकम बढ़ी इसकी वजह से, तो हमारा जो एम ये होगा ये कितना आएगा, पॉइंट सेवेंटी। यानी हमारी सेवन पॉइंट सेवेंटी का मतलब है हमारी सेवेंटी परसेंट खाने की आदत है। हमारी इनकम बढ़ने से सौ रुपये हम सौ सेवेंटी परसेंट जो है उसका खा लेते हैं। इसी को बोलते हैं मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव। क्या बोलते हैं? Marginal, marginal propensity to consume, sorry consume था। हिंदी में इसे बोलते हैं सीमांत उपभोग प्रवृत्ति, सीमांत उपभोग प्रवृत्ति। तो ये सीमांत उपभोग प्रवृत्ति का मतलब क्या है? एमपीसी शॉर्ट में इसे बोलते हैं। मतलब आप इनकम में चेंज आने की वजह से, डेल्टा वाई मतलब ये डेल्टा का मतलब क्या है? चेंज, यानी इनकम में चेंज आने की वजह से आपकी कंजम्पशन में कितना चेंज आता है। मतलब मान लो सौ रुपये इनकम आपकी बढ़ी, सौ रुपये इनकम बढ़ी और आपने सौ रुपये इनकम बढ़ने से कितना इनकम, कितना कंजम्पशन बढ़ाया। तो जैसे कि अभी ये वाला एग्जांपल था जिसमें सौ रुपये इनकम बढ़ने से सत्तर रुपये, सेवेंटी रुपीज़ आपने कंजम्पशन बढ़ा दिया था। तो इसका मतलब उसमें एमपीसी कितना था, इसको अगर हम डिवाइड करेंगे ज़ीरो से ज़ीरो जाएगा तो पॉइंट सेवेंटी, पॉइंट सेवन कितना, पॉइंट सेवन, पॉइंट सेवन का मतलब है सेवेंटी परसेंट आपकी एमपीसी है। जैसे कि यहाँ पर बता दिया है मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम। तो इसे देखते हैं अब एमपीसी का फॉर्मूला हमारे पास क्या है, delta C upon delta Y, यानी इनकम में चेंज आने की वजह से कंजम्पशन में कितना चेंज आता है, उसी को बोलते हैं एमपीसी। इसी की तरह दूसरा एक होता है वर्ड एमपीएस। एमपीएस की फुल फॉर्म है marginal propensity to save, marginal propensity to save. Hindi में बोलते हैं इसे सीमांत बचत प्रवृत्ति और शॉर्ट में बोल देते हैं एमपीएस।
तो ये एमपीएस का फॉर्मूला क्या होता है? एमपीएस जैसे कि अभी बताया था एमपीसी, वो कंजम्पशन की हैबिट बताता है। एमपीएस क्या बताता है? ये बताता है हमें सेविंग की हैबिट, यानी इनकम में चेंज आने की वजह से कंजम्पशन में कितना चेंज आएगा ये दिखाता है। जैसे कि प्रीवियस एग्जांपल में हमारे सौ रुपये इनकम बढ़ने से हमारा सेवेंटी रुपीज़ हम खा रहे थे तो थर्टी रुपीज़ बचा रहे थे। तो अगर हम यहाँ रखते हैं कि मान लीजिए हमारी इनकम में चेंज आया है कितना, मान लो यहाँ पर देखते हैं हमारी जो इनकम में सौ रुपये चेंज आने की वजह से हमारी थर्टी रुपीज़ सेविंग में चेंज आता है, यानी थर्टी रुपीज़ सेविंग बढ़ जाती है। तो इसको ज़ीरो से ज़ीरो काटेंगे तो हमारा पॉइंट थ्री ये हमारा आ रहा है एम पी एस। तो हम यानी ये दिखा रहा है कि थर्टी परसेंट हमारी जो सेविंग की आदत है, जब भी हमारी इनकम बढ़ेगी सौ रुपये या दो सौ रुपये, उसका थर्टी परसेंट हम सेव कर लेंगे, ये इसका मतलब है। इसी तरह एम पी सी का मतलब क्या है कि हम सेवेंटी परसेंट खा लेंगे, कंजम्पशन कर लेंगे। और आपको पता है कि जो इनकम होती है, इनकम को हम वाई से डिनोट करते हैं Economics में, क्योंकि इन्वेस्ट आई से हम आई से हम इन्वेस्टमेंट को डिनोट करते हैं। अब देखिए ये आई से तो इन्वेस्टमेंट को डिनोट करते हैं। अब जैसे कि पता है जो हमारी इनकम होती है वो दो भागों में बढ़ती है, या तो हम कुछ कंज्यूम करेंगे या कुछ सेव करेंगे, या तो कुछ खाएंगे या कुछ बचाएंगे। अब सौ रुपये अगर इनकम हुई है और इसमें से सत्तर खा रहे हैं और तीस बचा रहे हैं, हमेशा अगर डेल्टा इनकम यानी इनकम में अगर चेंज आता है सौ रुपये का और कंजम्पशन में चेंज आता है डेल्टा सी यानी कंजम्पशन में चेंज आता है सेवेंटी रुपीज़ का, और डेल्टा एस आता है हमारा यानी सेविंग में चेंज आता है थर्टी रुपीज़ का, तो हमारा एम पी सी आएगा कितना, जैसे अभी निकाला था ऊपर पॉइंट सेवन, और एम पी एस कितना आएगा, एम पी एस आएगा पॉइंट थ्री। तो आपने नोट किया कि इन दोनों का जोड़ मिलाकर होगा point seven plus point three, ये होगा वन। यानी हमें एक बात पता लग गई कि M P C plus M P S दोनों बराबर होता है वन। ठीक, अगर आपको मान लो मैं एम पी सी दे दूँ पॉइंट फाइव और आपसे कहूँ कि एम पी एस निकालो, तो उसका फॉर्मूला बड़ा सी ईजी है। उसका फॉर्मूला क्या होगा, आप एम पी एस को यहीं छोड़ दोगे और ये सामने ले जाओगे one minus M P C, ठीक है, ये वाले को इधर ले जाओगे और आपको पता है एम पी सी कितना दे रखा है मैंने पॉइंट फाइव, तो आपका एम पी एस कितना आ जाएगा वन माइनस पॉइंट फाइव, तो आंसर आ जाएगा पॉइंट एक रुपये में से पचास पैसे जाएंगे तो पॉइंट फाइव, तो आंसर आ गया। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको दे दूं एम पी सी कितना पॉइंट सिक्स और आपसे कह दूं कि एम पी एस निकालो, तो आप क्या करोगे, वही one minus M P C यानी वन में से पॉइंट सिक्स जाएगा तो आंसर आएगा पॉइंट फोर। इसके बाद देखो इसमें एक होता है इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर। मल्टीप्लायर इसका हिंदी में मतलब होता है निवेश गुणक। ठीक, अब इसको डिनोट करते हैं हम के से। अब देखो ये जो के होता है ना, इसका मतलब होता है delta Y upon delta I, यानी इकोनॉमी में इन्वेस्टमेंट में कितना चेंज करने से इनकम में कितना चेंज आ रहा है। तो जैसे कि मान लो फॉर एग्जांपल अगर अपनी इकोनॉमी में आपने सौ रुपये लगाए, जिसकी वजह से देखो क्या होता है, आपने सौ रुपये इन्वेस्ट किए इन्वेस्ट किए, डेल्टा आई मतलब आपने सौ रुपये लगाए, डेल्टा मतलब चेंज, आपने चेंज किया इन्वेस्टमेंट में मतलब बढ़ाया इन्वेस्टमेंट को सौ रुपये से। अब ये जो आपने सौ रुपये इन्वेस्ट किए, ये किसी और के पास जाएँगे, उसका इनकम बनेगी, क्योंकि आप जो पैसा लगाओगे, इन्वेस्टमेंट करोगे, वो किसी ना किसी की तो इनकम बनेगी। मान लो मान लो जिस व्यक्ति की इनकम बनी, आई वाई बना, उसने भी कंजम्पशन करा या इन्वेस्टमेंट करा, फर्दर ये जो कंजम्पशन करा या इन्वेस्टमेंट करा, ये किसी और की इनकम बनी, फिर उसने किसी और पर, क्योंकि हमें पता है हमारा जो कंजम्पशन या इन्वेस्टमेंट होता है वो किसी और की इनकम बनता है। आप मान लो किसी एरिया में रह रहे हो, आपने जाके कुछ सामान ख़रीदा पनवाड़ी से, दुकानदार से, किसी से, शॉपकीपर से, तो आपने जो पैसा दिया वो सौ रुपये मान लो आपने शॉपकीपर तो को दिए, तो ये जो सौ रुपये आपने दिए वो उसकी इनकम बन गया। ये तो आपका कंजम्पशन या इन्वेस्टमेंट आपने, आपका तो कंजम्पशन था, इसका सौ रुपये इनकम बन गई। अब ये दुकानदार ने तभी सौ रुपये किसी और को देके अपनी कुछ और सामान खरीद लिया, उसने कुछ अपना खान पान कर लिया, वो दूसरे की इनकम बन गया, जो इसका कंजम्पशन था वो दूसरे की इनकम बन गया। अब फर्दर ये जिसकी इनकम बना उसने भी कहीं और खर्च कर दिया। तो इस तरीके से अब मान लो ये एक बहुत ही सिंपल इकोनॉमी होती, मान लो आप ऐसी इकोनॉमी में रह रहे होते जहाँ पे केवल आप दो लोग हो, ठीक है, आपने जो कंजम्पशन पे खर्चा किया, मान लो ये इसी के आपने सौ रुपये इससे सामान खरीदा, इसकी सौ रुपये इनकम हो गई या ठीक है, तो अब ये सौ रुपये तो एक ही बार ट्रांजेक्शन हुआ। लेकिन मान लो आप इसी की तुलना में एक ऐसी इकोनॉमी में रह रहे हो जो कॉम्प्लेक्स इकोनॉमी है, मतलब बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे, मतलब एक मान लो ऐसा एरिया है, क्राउडेड एरिया, बहुत लोग हैं, पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। अब ये बहुत सारे लोग हैं, मान लो इसने इसको सौ रुपये दिए, इनकम अपनी खर्च किया पैसे सौ रुपये, इसने तभी खर्च कर दिया, इसने इसने तभी खर्च कर दिया सौ रुपये इधर, तो ये सौ रुपये एक घंटे के अंदर ही हज़ार बार घूम गए या एक हज़ार बार घूम गए ये सौ रुपये, तो कितने का ट्रांजेक्शन हो गया देखो आप, एक लाख का एक ही घंटे के अंदर। यानी आपने देखा कि जितने ज़्यादा लोग होंगे या फिर जितना ज़्यादा कंजम्पशन होगा, मेनली जितना ज़्यादा कंजम्पशन होगा इकोनॉमी में उतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर ज़्यादा होगा, यानी उतनी ज़्यादा इनकम में चेंज आएगा। यानी अगर सौ रुपये हमने इन्वेस्टमेंट लगाया इकोनॉमी में और अगर हमारा इनकम जो इकोनॉमी की इनकम है वो हज़ार रुपये हो गई, तो हमारा इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर कितना है, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो जाएँगे टेन, तो यानी मल्टीप्लायर हमारा टेन है। और अगर इसी के स्थान पर हम देखें, अगर हम देखें कि डेल्टा आई मान लो आपको सौ दे रखा है और इनकम में चेंज आ रहा है इकोनॉमी के चार सौ, तो बताओ के क्या होगा। तो आपको पता है के का formula delta Y upon delta I, यानी सौ नीचे रख दो ऊपर रख दो चार सौ, तो दो ज़ीरो से दो ज़ीरो गए, तो इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर कितना है चार, ठीक है। तो इसका मतलब कि इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर उतना ज़्यादा होगा जितने इनकम में चेंज आ रहा होगा, ठीक। अब देखो इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर का एक और फॉर्मूला है, वो है one minus M P C, ठीक। अब देखो इधर मान लो जो एम पी सी है आपका जो वो पॉइंट फिफ्टी है, तो के कितना आएगा इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर वन अपॉन ये एक एक में से पॉइंट फिफ्टी जाएगा तो पॉइंट फिफ्टी बचेगा, पॉइंट हटाएंगे तो ज़ीरो, पाँच दूनी दस, इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर कितना आ रहा है आपका दो। अब इधर देखो एक और चीज़, एक और मान लो इस बार मल्टी एम पी सी जो है मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम वो आपको दे रखा है पॉइंट सेवेंटी फाइव, ठीक।
पॉइंट सेवेंटी फाइव तो आपका के कितना आएगा? एक में से पॉइंट सेवेंटी फाइव गया तो पॉइंट ट्वेंटी फाइव, ये पॉइंट हटाएँगे तो दो ज़ीरो, पच्चीस चौक सौ, कितना आया इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर? फोर। ठीक, अब इधर देखो, अगर मान लो आपका इस बार जो है एम पी सी दे रखा है कितना, पॉइंट नाइन्टी दे रखा है या पॉइंट नाइन, ठीक है, तो कितना आएगा? तो एक, एक में से पॉइंट नाइन्टी जाएगा तो पॉइंट टेन बचेगा, और इस पॉइंट को हटाएँगे तो ऊपर दो ज़ीरो, ज़ीरो से ज़ीरो गया, तो आपका इन के कितना आएगा यहाँ पर दस। तो आपने एक बात नोट की कि देखो जब हमारा एम पी सी हमने लिया था पॉइंट फाइव तो हमारा के कितना आया था टू, जब हमारा पॉइंट एम पी सी हमने बढ़ा दिया तो हमारा के कितना आया फोर, फिर हमने जब एम पी सी और बढ़ा दिया पॉइंट नाइन्टी तो के कितना आया टेन। अब इसे सिंपल तो देखो जब M P C point fifty लिया तो के इतना आया, जब ये लिया तो इतना आया पॉइंट सेवेंटी फाइव, जब पॉइंट नाइन्टी लिया तो के हमारा आया टेन। तो अब देखो एक चीज़ कि हमारा जैसे जैसे इकोनॉमी में लोग कंज्यूम करने की हैबिट बढ़ा रहे हैं तब तब हमारा मल्टीप्लायर बढ़ता चला जा रहा है। कि मल्टीप्लायर बढ़ने का मतलब ये है कि हमारी इकोनॉमी में जो डेल्टा वाई है इनकम में ज़्यादा से ज़्यादा चेंज आ रहा है शुरुआती इन्वेस्टमेंट में चेंज की वजह से। शुरुआत में जो हमारा इन्वेस्टमेंट में चेंज आ रहा है उसकी वजह से इनकम में बहुत ज़्यादा चेंज आ रहा है। तो ऐसा क्यों होता है? मतलब रिलेशनशिप क्या है किसमें, between M P C, M P C and K में, यानी इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर में। तो देखो रिलेशनशिप ये है कि जैसे जैसे एम पी सी बढ़ता है वैसे वैसे के बढ़ता है, क्योंकि हमें पता है कि कंजम्पशन जो होता है, एक आदमी का कंजम्पशन दूसरे की क्या बनता है, इनकम। क्योंकि आपने जो कंजम्पशन किया, कुछ खाया पिया, वो किसी और की इनकम बनेगा। मान लो आपने पनवाड़ी से कुछ सामान ख़रीदा या चाय वाले से, वो उसकी इनकम बना, वो उसने कंजम जो इनकम उसकी बनी, उसने अगर कहीं और कंजम्पशन किया, सी किया, कंजम्पशन किया, वो किसी और की इनकम बनेगा। तो अगर हमारी इकोनॉमी में कंजम्पशन करने की ज़्यादा हैबिट होगी, लोगों, लोगों की हैबिट ज़्यादा कंजम्पशन की होगी, तो मतलब तो क्या होगा, देश में इनकम ज़्यादा बढ़ेगी। तभी आपने देखा होगा कि चाइना में जो अभी ग्रोथ कम आ रही है उसकी वजह क्या है, वहाँ के लोग सेविंग ज़्यादा करने लगे हैं। तो जब पूरी इकोनॉमी, तो जिसमें सेविंग ज़्यादा होगी उसमें इनकम लेवल कम हो जाएगा, क्योंकि ना मल्टीप्लायर इफेक्ट इसी तरह से काम करता है। तो अगर कंजम्पशन ज़्यादा है लोगों का, कंजम्पशन हैबिट्स ज़्यादा है, तो इनकम लेवल भी बढ़ता चला जाएगा। ठीक है, तो देखो सी बढ़ेगा तो इनकम बढ़ेगी और मल्टीप्लायर बढ़ेगा, और सेविंग्स बढ़ेगी तो इनकम घटेगी और मल्टीप्लायर घटेगा। तो देखो के का एक और फॉर्मूला है one upon M P S. क्यों? क्योंकि हमें पता है एम पी सी और एम पी एस का जोड़ होता है वन, और अगर हमें एम पी एस निकालना है तो हम वन माइनस इधर एम पी सी को ले जाएंगे, ये हो जाएगा। अब ये जो फॉर्मूला था हमारा पहले वाला, ये वाला K is upon K is equal to one upon one minus ये वाला, ये वन अपॉन ये वाला। तो अगर हम इसके नीचे एम पी एस रख दें, क्योंकि one minus M P C M P S तो होता है, तो दूसरा फॉर्मूला बन जाएगा K is equal to one upon M P S. तो ये बन गया हमारा फॉर्मूला।
अब मान लीजिए हम एम पी एस लेते हैं पॉइंट टेन, तो देखिए के कितना आएगा हमारा one upon M P S, ये one upon point ten, point को हटाएंगे तो ऊपर दो ज़ीरो, ज़ीरो से ज़ीरो गया तो आंसर टेन। फिर हम एम पी एस अगर लेते हैं मान लीजिए पॉइंट ट्वेंटी फाइव, तो के कितना आएगा हमारा, के का फॉर्मूला है one upon M P S, ठीक है, वो के हो गया पॉइंट ट्वेंटी फाइव, तो ये पॉइंट से हटेंगे दो ज़ीरो, पच्चीस चौक सौ, ठीक। अगर मान लो एम पी एस हम लेते हैं पॉइंट फिफ्टी, ठीक, तो के का फॉर्मूला हमारे को पता ही है one upon point fifty, point हटाएंगे तो ऊपर दो ज़ीरो, ज़ीरो से ज़ीरो गया टेन। आपने एक चीज़ देखी कि जैसे जैसे हमारा एम पी एस, हमारा जो है M P S point ten से point twenty five, point twenty five, fifty बढ़ रहा है, हमारा के क्या हो रहा है, पहले टेन था, फिर फोर और फिर यहाँ पे ये थोड़ा सा करेक्शन है, ये हो जाएगा हमारा, ये हमारा है पाँच दूनी दस दो। तो आपने देखा कि हमारा जो एम पी एस के है मल्टीप्लायर है वो घटता जा रहा है जैसे जैसे के बढ़, एम पी एस बढ़ रहा है। तो इसका मतलब जैसे जैसे एम पी एस बढ़ेगा के घटेगा। वही मैंने बताया जैसे कि सेविंग्स की जो हैबिट्स है, सेविंग्स की हैबिट्स बढ़ती हैं तो के क्या होता है, घटता है। क्यों, इसीलिए सब जो हमारे जितने भी अर्थशास्त्री हैं या फिर जो गवर्नमेंट है या फिर बिजनेसमैन क्या कहते हैं कि भाई डिमांड करो, प्रोडक्ट्स की डिमांड करो, क्योंकि प्रोडक्ट्स की अगर डिमांड होगी या इकोनॉमी में कंजम्पशन होगा तो हमारा के बढ़ता है, के बढ़ता है यानी लोगों की इनकम बढ़ती है, रोज़गार जनरेट होता है, सब कुछ होता है, ठीक। अब जिस तरह से एमपीसी ये शो करता है कि डेल्टा सी यानी इनकम में चेंज आने से डेल्टा वाई से डेल्टा सी में कितना चेंज आता है, उसी तरह जो एमपीएस होता है ना वो दिखाता है कि डेल्टा वाई इनकम में चेंज आने से डेल्टा एस यानी सेविंग में कितना चेंज आएगा। या अगर सौ रुपये हमारी से इनकम बढ़ी तो तीस रुपये अगर हमारे सेविंग्स के बढ़े तो ये दिखा रहा है कि इनकम में चेंज आने से सेविंग में कितना चेंज आता है। तो पहले एमपीसी की डेफिनेशन और एमपीएस की डेफिनेशन लिखते हैं। तो देखो यहाँ पर दोनों की डेफिनेशन लिख दी है कि MPC it shows change in consumption due to change in income, यह आय में आने वाले परिवर्तन के पश्चात उपभोग में परिवर्तन को दर्शाता है। MPS it shows change in saving due to change in income, यह आय में आने वाले परिवर्तन के पश्चात बचत में परिवर्तन को दर्शाता है, ठीक। इसकी पोज करके नोट्स लिख सकते हो। इसके बाद है निवेश गुणक की प्रक्रिया यानी प्रोसेस ऑफ इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर, जो हमने ऊपर लिख लिया है, समझ लिया, अब उसको थोड़ा सा थियोरेटिकल फॉर्म में लिखते हैं। तो देखो हमने प्रोसेस ऑफ इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर में क्या लिखा है, as we know that a person's consumption becomes another person income, therefore if consumption habits increase in the society income also increases multiple times and investment multiplier becomes high. मतलब जैसा कि हम जानते हैं कि एक व्यक्ति का कंजम्पशन दूसरे व्यक्ति की आय बनता है, और अगर इस सोसाइटी में, समाज में उपभोग की प्रवृत्ति यानी आदत बढ़ती है तो आय का स्तर भी बढ़ता है कई गुना, और जिसकी वजह से इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर भी हाई बढ़ जाता है। यानी अगर एमपीसी आपकी बढ़ती है means if MPC becomes high K also increases. अब इसे एक टेबल से समझते हैं। मान लो सोसाइटी में जो एमपीसी है वो पॉइंट फिफ्टी है, तो अगर मान लो किसी ने इनिशियल इन्वेस्टमेंट जो किया वो सौ रुपये का किया, तो ये किसी और की इनकम बन जाएगा सौ रुपये, ठीक। अब ये जो सौ रुपये जिसकी इनकम बना उसने कहीं और कंजम्पशन किया, सॉरी देखो ऐसे दोबारा देखो, मान लो किसी ने इन्वेस्टमेंट में चेंज किया, यानी सौ रुपये का इनिशियल इन्वेस्टमेंट किया, किसी ने निवेश किया, ठीक। अभी किसी की क्या बन जाएगा, किसी व्यक्ति की इनकम बन जाएगा सौ रुपये। अब मान लो जिसकी इनकम बना, हमारी सोसाइटी में मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम कितनी है, फिफ्टी पॉइंट फिफ्टी, यानी फिफ्टी परसेंट वो खा लेगा। जिसका ये इनकम बनी उसने फिफ्टी परसेंट खा लिए और पॉइंट फिफ्टी बचा लिए, तो ये फिफ्टी यहाँ पर आ जाएगा। और फिफ्टी, ये जो फिफ्टी रुपीज़ इसने खाए ये किसी और की इनकम बन जाएगी फिफ्टी। तो ये जिसकी इनकम बनी उसने मान लो फिर से पॉइंट फिफ्टी परसेंट यानी पचास परसेंट इसमें खा लिए उसने, यानी पच्चीस। ये फिर पच्चीस किसी की इनकम बनी उसने साढ़े बारह खा लिए, और मतलब साढ़े बारह जो है इसने आ, किसी और की इनकम बनेगा, सॉरी साढ़े बारह यहाँ पर आएगा। मान लो ये जो पच्चीस रुपये खाए हैं, ये इसने ये खाए हैं पच्चीस रुपये, ये किसी और की इनकम बन जाएगा। तो ये जिसकी इनकम बना फिर उसने कंजम्पशन किया फिफ्टी परसेंट की, क्योंकि हमारी सोसाइटी में हैबिट है, तो उसने कितने साढ़े बारह, ठीक। फिर साढ़े बारह जिसने खाए, जिसने जिसने जिसके पे कंजम्पशन हुआ वो उसकी इनकम बन गया, उसने भी साढ़े बारह का आधा छः सौ, सिक्स पॉइंट ट्वेंटी फाइव जो है इनकम बन, सॉरी यहाँ पर ये आएगा साढ़े बारह, ठीक है, साढ़े बारह। तो जिसकी ये साढ़े बारह इनकम बना उसने भी आधा खा लिया सिक्स पॉइंट ट्वेंटी फाइव, फिर ये सिक्स पॉइंट ट्वेंटी फाइव किसी की इनकम बना। अब देखो ये जो टेबल बनती हुई जा रही है, एंड तो में हम देखेंगे कि जो सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट करा था ना हमने, ये ऐसे ऐसे चलता चला जाएगा और यहाँ आ जाएगा मल्टीप्लायर हमारा। अगर हमारा M P C point fifty है तो हमारा एम पी सी कितना आएगा कि one minus M P C है ना। हमारा एम पी सी कितना है, हमारा एम पी सी है पॉइंट फिफ्टी, पॉइंट फिफ्टी, एक सेकेंड, हमारा एम पी सी है पॉइंट फिफ्टी, तो ये आ जाएगा one upon point fifty, point हटाएंगे तो दो ज़ीरो, तो आंसर आएगा दो, पाँच दूनी दस, तो के आएगा हमारा दो, यानी दो गुना इनकम बढ़ेगी। तो जब आप देखोगे यहाँ पर जो इनकम आ रहा है ये डेल्टा वाई, ये टोटल निकल कर आएगा दो सौ, ये आएगा सौ, यानी हमने जो सौ रुपये इन्वेस्टमेंट में चेंज करा यहाँ पर, उसकी वजह से दो सौ इनकम बढ़ेगी। यानी हमारा जो के है, अभी हमने ऊपर देखा दो आया ना, वो ये दिखा रहा है कि इनकम में डेल्टा वाई डेल्टा आई, यानी सौ रुपये चेंज करने से इन्वेस्टमेंट में इनकम में दो सौ का चेंज आएगा, यही दिखा रहा है। यानी हमारा के कितना है, दो गुना, यानी ये दो गुना दिखा रहा है अगर एम पी सी ये है फिफ्टी परसेंट। तो अगर वो बोलता है एग्जाम में आपको चार या पाँच नंबर में या छः नंबर, चार या छः नंबर में कि भैया प्रोसेस बताओ इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर का, तो ये बात लिख देना, ये कहानी हिंदी में लिख देना कि जैसा कि हम जानते हैं कि एक व्यक्ति का कंजम्पशन दूसरे व्यक्ति की इनकम बनता है और ये सब, और फिर आप लिख देना कि इस तरीके से अगर सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट आता है इकोनॉमी में तो इस तरीके से ये बढ़ता चला जाएगा और एंड में के हमारा दो निकल कर आएगा दो।
ठीक है, यानी हमारी इनकम सौ में बढ़, इन्वेस्टमेंट सौ होने से कंजम जो इनकम में आएगा दो सौ का चेंज, यानी के हमारा कितना रहेगा, दो गुना। देखो इसके बाद आता है एक दूसरा पार्ट। हमारी जो कंजम्पशन होती है ना वो दो पार्ट से बनकर बनती है, A plus M P C dot Y. अब ये ए का मतलब ये है ऑटोनोमस कंजम्पशन, ऑटोनोमस कंजम्पशन यानी स्वायत्त उपभोग। अब ये ए क्या है, ए का मतलब तो जैसे कि आपको पता है कि हमारा कंजम्पशन कभी भी ज़ीरो नहीं होता, चाहे एक व्यक्ति की इनकम ज़ीरो भी हो जाए तब भी उसकी कुछ ना कुछ उपभोग रहता है, वही ये ए है। मान लो ये हंड्रेड भी हो सकता है, फिफ्टी भी हो सकता है, कितना भी हो सकता है। मान लो आपकी किसी व्यक्ति की इनकम ज़ीरो हो जाए तो क्या उसका कंजम्पशन ज़ीरो हो जाएगा? हमने पिछली वीडियोज़ में देखा और आज का भी हमें वीडियो में पता चल रहा है कि कोई भी व्यक्ति का कंजम्पशन उपभोग कभी भी ज़ीरो नहीं होता, चाहे उसकी इनकम ज़ीरो हो जाए, चाहे वो अपना पुरानी सेविंग को यूज़ करेगा, भी खुशी से लेगा, कुछ भी करेगा, लेकिन उसका कंजम्पशन कभी ज़ीरो नहीं होता। अब बात आती है एमपीसी और डॉट वाई का क्या मतलब है, यानी ये जो ये ऑटोनोमस कंजम्पशन तो रहेगा जो ज़ीरो इनकम पे भी रहेगा, लेकिन ये इधर वाला पार्ट डिपेंड करेगा कि इनकम कितनी है। अगर इनकम सौ रुपये है तो उसका पॉइंट फिफ्टी यानी फिफ्टी परसेंट खर्च करना है, या सेवेंटी, अगर पॉइंट सेवेंटी है तो सेवेंटी परसेंट। तो इस तरीके से इसको आगे समझते हैं। मान लीजिए इक्वेशन है आपकी ये A plus M P C dot Y. अब मान लो आपका ए दे रखा है हंड्रेड, ठीक, और मान लो एम पी सी दे रखा है आपको पॉइंट सेवेंटी। आपको पता है पॉइंट सेवेंटी का मतलब है कि अब व्यक्ति जो है वो सेवेंटी परसेंट खा लेता है, ठीक। और मान लो व्यक्ति की इनकम दे रखी है वाई, वाई मतलब इनकम, इनकम दे रखी है आठ हज़ार रुपये, या सिंप्लिसिटी के लिए एक हज़ार रुपये मान लेते हैं, ठीक। यानी सौ रुपये ये प्लस सेवेंटी परसेंट इसका वो खा लेता है, यानी पॉइंट सेवेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे हज़ार को तो आएगा सात सौ, यानी उसका जो कंजम्पशन है एक्चुअल में कितना आ रहा है आठ सौ रुपये, ठीक, आठ सौ रुपये। यानी हमने यहाँ पर देख लिया कि अगर ये इक्वेशन है हमारी और व्यक्ति जो है सौ रुपये ऑटोनोमस कंजम्पशन है ही, स्वायत्त उपभोग, और ये सेवेंटी परसेंट है तो ये कितना खा लेता है। अब हमें पता है कि एक व्यक्ति की जो इनकम होती है या तो वो कुछ खाता है और या बचाता है। अगर हज़ार रुपये इनकम है और आठ सौ खा रहा है तो कितने बचे, हज़ार रुपये में से अगर आठ सौ रुपये खा जाएगा तो कितने बचे, दो सौ रुपये, यानी दो सौ उसकी क्या हो रही होगी, सेविंग। अब जैसे कि यहाँ पर लिखते हैं इनकम का फॉर्मूला क्या होता है, सी प्लस एस, यानी इनकम कुछ ना कुछ हज़ार रुपये में से जो कुछ खाएगा आठ सौ रुपये और कुछ बचाएगा, ये होता है हमारा वाई इनकम का फॉर्मूला, ठीक। अब इसको थोड़ी देर के लिए याद रख इसको, ठीक है, ये इक्वेशन है हमारी। अब वापस लिखते हैं हमारी कंजम्पशन वाली इक्वेशन, वो थी A plus M P C dot Y. इसी तरह हमारी एक सेविंग की इक्वेशन होती है, यानी minus A plus M P S dot Y यानी ये ऑटोनोमस सेविंग होती है या ओल्ड सेविंग, इसे बोल सकते हो आप ऑटोनोमस सेविंग या ओल्ड सेविंग, ठीक। अब देखो जो हमने अभी बात करी थी कि अगर कंजम्पशन ज़ीरो हो जाएगा तो इनकम ज़ीरो हो जाएगी, सॉरी इनकम अगर ज़ीरो हो जाएगी तो भी कुछ ना कुछ कंजम्पशन रहेगा। ये इनकम ज़ीरो होने पर भी ये जो पुरानी सेविंग है, ये ए पॉजिटिव, ये वाला ए यहीं पर माइनस होता है। अगर हमें इक्वेशन में ये हंड्रेड दे रखा है तो ये माइनस हंड्रेड खुद ब खुद रहेगा हमारे पास, ठीक। ये क्लियर हो गया सबको। अब देखो दोबारा इक्वेशन हमने लिखी। अब मान लो हमारी जो सेविंग है वो कैसे निकलेगी, ये मान लो हंड्रेड है तो ये हो गया माइनस हंड्रेड ये वाला, और अब ये बाकी की जो सेविंग है वो डिपेंड करेगी कि इनकम कितनी है। अगर मान लो हमारा ये हमने देखा था कि पॉइंट सेवेंटी है, यानी सेवेंटी परसेंट व्यक्ति खा लेता है, तो बचाता कितना होगा thirty percent, point thirty into income कितनी थी, इनकम थी हमारी हज़ार, एक हज़ार, तो इसका थर्टी परसेंट तो ये कितना आएगा माइनस हंड्रेड प्लस इसका थर्टी परसेंट कितना तीन सौ, तो ये तीन सौ, तीन सौ में से ये सौ जाएगा क्योंकि ये माइनस का है, तो आंसर आएगा दो सौ। कितनी सेविंग आ गई हमारी, सेविंग आ गई हमारी दो सौ। और हमारी ऊपर कितनी हमने यहाँ पर कित-, कितनी निकाली थी, हज़ार रुपये में से सेविंग कितनी निकाली थी दो सौ, ठीक। तो हमारा खुद ही आ गया उतना, उतना ही आ गया है ना। अब देखो यहाँ पर एक चीज़ और नोट करने वाली है कि हमारा जो इनकम का फॉर्मूला होता है वो होता है सी प्लस एस, यानी कुछ कंजम्पशन करेंगे कुछ सेव करेंगे, लेकिन ये कंजम्पशन प्लस आई भी होता है, यानी हमारा जो सेविंग होता है वो इन्वेस्टमेंट के बराबर होता है। हमने अजम्पशन ले रखी है कि जितना हम सेव कर रहे हैं उतना क्या करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे, जितना हम सेव कर रहे हैं उतना इन्वेस्ट करेंगे, यानी सेविंग और इन्वेस्टमेंट बराबर है। तो हमारा फॉर्मूला फिर क्या बन जाएगा, अगर S is equal to I है तो ये बन जाएगा हमारे इनकम का formula Y is equal to C plus I. अब देखो इस इक्वेशन, इस फॉर्मूले के ऊपर पूरा छः नंबर टिके हुए हैं आपके। अब एक ऐसा क्वेश्चन बनाते हैं जो एग्जाम में आता है। मान लो आपको दे रखा है C hundred plus point fifty Y और इन्वेस्टमेंट दे रखा है आपको फोर हंड्रेड और कह रहा है कि इनकम निकालो। अब जैसे कि आपको पता है कि वाई का फॉर्मूला क्या है हमारा, सी प्लस आई ये था, और सी कितना है, सी हमें दे रखा है ये, ये रही इक्वेशन पूरी, ठीक, पूरी लिख देंगे यहाँ पर hundred plus point fifty Y plus point fifty Y, ये रख दिया पूरा। और ये इन्वेस्टमेंट कितना दे रखा है हमें, ये दे रखा है हमें फोर हंड्रेड, ठीक, तो यहाँ रख देंगे फोर हंड्रेड। अब इधर देखो यहाँ तो वाई चल ही रहा है, अब ये हंड्रेड जो है, ये हंड्रेड इसमें प्लस हो जाएगा फोर हंड्रेड में, कितना हो जाएगा ये चार सौ सौ पाँच सौ, यहाँ बचेगा पॉइंट फिफ्टी वाई।
अब ये जो y है ये यहाँ पर इससे इस तरह की तरफ आ जाएगा, तो ये हो जाएगा y माइनस, क्योंकि ये इधर प्लस में है तो इधर आके कैसा हो जाएगा माइनस में, ठीक। ये हो जाएगा पॉइंट फिफ्टी वाई, इधर क्या बचा था फाइव हंड्रेड, ठीक। अब ये वन, ये वाई, वाई है ना, इसके पास हम मान लेते हैं एक रखा हुआ है, क्योंकि कोई भी इसके साथ कुछ नहीं है तो हम मान, हमें पता है कि यहाँ पर एक होगा, ठीक है। ये मैथ्स का रूल है, ठीक, ठीक है। तो एक रुपये में से पचास पैसे आएंगे तो बचेगा पॉइंट फिफ्टी वाई, यहाँ है फाइव हंड्रेड, ठीक है। अब ये पॉइंट फिफ्टी जो है ये नीचे चला जाएगा फाइव हंड्रेड के, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ लिखते हैं y is equal to five hundred upon point fifty. ये पॉइंट हटाएंगे तो दो ज़ीरो लगेंगे, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो चला जाएगा, पाँच एकम पाँच एक दो तीन। तो इनकम कितनी आ गई आपकी, इनकम आ गई आपकी एक हज़ार। इनकम कितनी निकल कर आ गई, एक हज़ार, ठीक है। अब एक और क्वेश्चन लेकर देखते हैं। मान लो आपको दे रखा है, अब की बार आपको सी दे रखा है fifty plus point eighty Y, ठीक है जी, और इन्वेस्टमेंट दे रखा है आपको फाइव हंड्रेड और बोला है कि वाई निकालो। तो वाई का हमारा फॉर्मूला क्या है, वाई का हमारा फॉर्मूला है सी प्लस आई, ठीक। अब सी जो है वो कितना दे रखा है, सी दे रखा है हमें ये, ये पूरा पोर्शन उठा के यहाँ रख देंगे, fifty plus point eighty Y, और इन्वेस्टमेंट कितना दे रखा है आपको, ये दे रखा है आपको फाइव हंड्रेड, ठीक, वाई यहाँ रखा रहेगा, ठीक। अब ये देखो, ये जो फिफ्टी है और ये जो फाइव हंड्रेड है ये प्लस हो जाएंगे तो ये आएगा फाइव फिफ्टी, और ये पॉइंट एटी वाई ये यहाँ ऐसे लिखा जाएगा। अब ये पॉइंट एटी वाई जो है वो इधर आ जाएगा, तो ये y minus point eighty Y और यहाँ पे फाइव फिफ्टी रहेगा। तो ये एक में से पॉइंट एट्टी गया तो point twenty Y five fifty ये इसके नीचे आ जाएगा, तो y is equal to five fifty upon point twenty, point से ज़ीरो लग जाएंगे दो, एक ज़ीरो से ज़ीरो गया, दो से काटेंगे तो दो दूनी चार का एक, दो, दो सत्ते चौदह का एक, दो पंजे दस, फिर ज़ीरो, आंसर आ जाएगा टू सेवन फाइव ज़ीरो। तो वाई हमारा कितना आ गया two seven five zero, income हमारी आ गई। इसे बोलते हैं हम इक्विलिब्रियम इनकम। क्या बोलते हैं, इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम इनकम यानी संतुलित आय। अब एक और क्वेश्चन करके देखते हैं। मान लो इस बार आपको सी दे रखा है two hundred plus point ninety Y और इन्वेस्टमेंट दे रखा है आपको मान लीजिए आठ सौ, ठीक। अब आपको निकालने के लिए बोला वाई, ठीक। अब वाई का फॉर्मूला आपको पता है क्या है, सी प्लस आई। सी उठा के रख देंगे ये वाला पूरा, Two hundred plus point ninety Y, investment कितना है आपका? एट हंड्रेड, ठीक, वाई यही है। और अब इसको और इसको प्लस कर देंगे तो ये आ जाएगा हज़ार, ठीक है, ये पॉइंट नाइन्टी वाई, वाई यहीं पे ही है, ये इधर आ जाएगा इस साइड, तो Y minus point ninety Y और यहाँ हज़ार है, ठीक, ये बचेगा पॉइंट टेन वाई, एक में से पॉइंट नाइन्टी जाएगा तो, ठीक, यहाँ वाई है ही और यहाँ हज़ार, ये इसके नीचे आ जाएगा तो वाई यहाँ ही रह जाएगा और इसके नीचे आ जाएगा ये point ten, point ten, point से ये ज़ीरो लग जाएगा, एक ज़ीरो से ज़ीरो का है तो आंसर ये थोड़ा एक मिनट, पॉइंट पॉइंट हटने से लगेंगे दो ज़ीरो यहाँ पर, और एक ज़ीरो से ज़ीरो गया तो आंसर आएगा टेन थाउजेंड। तो वाई कितनी आई है आपकी, वाई आ गई दस हज़ार, ठीक है, देखते हैं एक बार, इनकम आ गई इक्विलिब्रियम इनकम टेन थाउजेंड, ठीक। अब अब देखो यहाँ पर आपने ये ये थी इक्वेशन, ये था आपके पास, ये दो दो सौ प्लस पॉइंट नाइन्टी वाई और ये आठ सौ, तो ये हमारी इनकम कितनी आ गई दस हज़ार, ठीक है जी। अब मान लो वो क्वेश्चन में बोल रहा है कि भैया सी भी बताओ कितना आएगा, तो सी का फॉर्मूला क्या है ऊपर दो सौ प्लस पॉइंट नाइन्टी वाई, तो दो सौ plus point ninety Y, Y कितना निकला है हमारा, वाई है ये एक दस हज़ार, तो इंटू टेन थाउजेंड, तो हमारा तो देखो ये तो दो सौ का दो सौ रहेगा और ये इसका नाइन्टी परसेंट, इसे मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा नौ हज़ार, तो आपका कंजम्पशन कितना निकल कर आ गया बयानवे सौ। यानी अगर एग्ज़ाम में आपसे वो ये देकर इतनी इतनी सी इक्वेशन देकर ये सिर्फ देकर बोलता है कि भैया जो है पहले इनकम निकालो, फिर बोलता है कि सी भी निकालो, तो आप दोनों चीज़ें सब निकाल सकते हो, ठीक। अब बात करते हैं यहाँ पर, अगर वो बोलता है कि सेविंग भी बता दो, है ना, सेविंग भी बताओ, तो सेविंग भी निकल जाएगी, क्योंकि आपको पता है कि इनकम के दो पार्ट होते हैं। अगर इनकम है टेन थाउजेंड और ये आपको पता लग गया जो कंजम्पशन है सी वो कितना है बयानवे सौ, नाइन्टी टू हंड्रेड, तो दस हज़ार रुपये में से ये घटा दो, कितना आ रहा है नौ हज़ार दो सौ में से आठ सौ रुपये आपकी क्या बची सेविंग। या इसका दूसरा फॉर्मूला भी है, आपको पता है कि सी जो है अगर आपको दे रखा है हंड्रेड, सॉरी हंड्रेड नहीं two hundred, two hundred plus M P C, sorry M P C की जगह दे रखा है पॉइंट नाइन्टी वाई, तो सेविंग की इक्वेशन बनेगी minus two hundred plus point, ये पॉइंट नाइन्टी है तो ये कितना होगा पॉइंट टेन, क्योंकि आपको पता है कि M P C plus M P S होता है बराबर वन। अगर ये पॉइंट नाइन्टी है तो ये कितना होगा पॉइंट टेन, ठीक, ये नोट में है अंदर, ठीक। इसके बाद अब यहाँ आ जाओ, तो इस सेविंग की इक्वेशन ये है, अब इधर आ जाओ, ये सेविंग की इक्वेशन लिखेंगे minus two hundred plus point ten Y. अब वाई कितना दे रखा है आपको, ये होगा माइनस टू हंड्रेड, एक minute, minus two hundred Minus two hundred plus point ten, Y कितना आया था निकल के? टेन थाउज़ेंड, ठीक। ये माइनस टू हंड्रेड प्लस इसका मल्टीप्लाई करेंगे, दस हज़ार का दस परसेंट कितना होता है? एक हज़ार, ठीक। ये मल्टीप्लाई करोगे तो यही आएगा। तो एक हज़ार में से माइनस दो सौ गए तो आठ सौ, तो अब भी आपका कितना आया आंसर, कितना आया? आठ सौ, ठीक है। ऊपर कितना आया था? ऊपर अगर हमने ऐसे करके देखा था तो भी हमारा यही आया था, ठीक, निकल करके, ठीक। अब देखो आपने ये देखा कि ये सारी चीज़ें एक दूसरे से मिलती जुलती हैं, यानी इस इक्वेशन में ये जो क्वेश्चन दिया था ऊपर, ये था हमारा क्वेश्चन, इसमें उसने सिर्फ ये दो चीज़ें देकर आपसे इनकम भी निकलवा ली, सी भी निकलवा लिया, एस भी निकलवा लिया, यहाँ तक कि एम पी एस भी आपने निकाल के देख लिया। अगर ये पॉइंट नाइन्टी है तो एम पी एस कितना निकल कर आया आपका? पॉइंट टेन। तो एक ही चीज़ से आपकी कितनी सारी चीज़ें निकल गई। और यहाँ आपको, आपको जानकर वो होगी हैरानी कि आप चाहे तो यहाँ पर वो भी निकाल सकते हो इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर। कैसे कि देखिए यहाँ पर अगर आपको वो कह दे कि भाई के भी निकालो, तो के का फॉर्मूला क्या होता है? One minus M P C, ठीक। अब यहाँ आ जाओ, one minus M P C, आपका वन माइनस जो एम पी सी है वो कितना दे रखा है? पॉइंट नाइन्टी, ठीक। एक में से पॉइंट नाइन्टी जाएगा तो पॉइंट टेन बचेगा, पॉइंट हटाएंगे तो दो ज़ीरो, एक ज़ीरो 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 गई, तो के कितना आ गया आपका? के आ गया आपका टेन। यानी वो एक चीज़ देकर इतनी सारी चीज़ें निकलवा सकता है। अब मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, वो आपको करना है। मान लो क्वेश्चन ये है कि अगर आपको सी दे रखा है hundred plus point seventy five Y और इन्वेस्टमेंट दे रखा है आपको फाइव फाइव हंड्रेड, तो ये वाला क्वेश्चन करो। दूसरा सी आपको दे रखा है मान लीजिए two hundred plus point fifty Y और इन्वेस्टमेंट दे रखा है आपको कितना दे रखा है मान लो आठ सौ, ठीक। अब इसमें निकालना क्या क्या है, दोनों में ही आपको ये चीज़ें निकालनी है। पहले तो इनकम निकालना, फिर उसके बाद सी निकालना, ठीक, फिर एस निकालना, ठीक, फिर एम पी एस भी बताना कितना हुआ, वो तो आप बता दोगे M P S, M P C से मैं वन में से एम पी सी को घटा के, फिर के भी बताना, ठीक है। ये पांचों चीज़ें निकालनी है आपको।